नमस्कार, मैं हूं पल्लवी सिंह और आप देख रहे हैं INEWS INDIA. भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष अमित शाह अपने गृह जनपद गुजरात के कोडीनार में जनसभा को संबोधित कर रहे हैं। इसी दौरान अमित शाह ने congress अध्यक्ष rahul gandhi पर जमकर हमला बोला। अमित शाह ने कश्मीर का मुद्दा उठाते हुए कहा कि omar abdullah देश में दो विधान, दो प्रधान और दो निशाना की बात कर रहे हैं। ये लोग देश का बंटवारा कराना चाहते हैं और congress इनका साथ दे रही है। rafel पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने एक प्रिलिमिनरी टेक्निकल ऑब्जेक्शन पर कार्रवाई की तो rahul gandhi ने कहना शुरू कर दिया कि सुप्रीम कोर्ट ने modi सरकार को फटकार लगाई। इसके खिलाफ bjp प्रवक्ता मीनाक्षी लेखी ने राहुल के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट की अवमानना की याचिका दर्ज कराई है। भाजपा अध्यक्ष ने कहा कि congress ने अभी से ईवीएम पर रोना शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा कि congress जब कहीं से जीतती है तब ईवीएम पर सवाल नहीं उठाती, लेकिन जहां से हारती है वहां पर ईवीएम पर सवाल उठाना शुरू कर देती है। इससे पहले भाजपा अध्यक्ष ने इकहत्तरवें हिमाचल दिवस के अवसर पर लोगों को शुभकामनाएं दी। ऐसे ही अन्य खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल INEWS INDIA. धन्यवाद।